दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal. क्या किसी लड़की का रेप मोबाइल की वजह से होता है? क्या किसी गंदी वीडियो की वजह से कोई किसी का रेप करता है? सवाल निहायती वाहियात है, जानती हूँ, लेकिन मेरे नहीं है, गुजरात के बीजेपी सरकार के गृह मंत्री के हैं। गुजरात के गृह मंत्री Harsh Sanghvi कहते हैं कि एक सर्वे के मुताबिक जो रेप हो रहे हैं ना, उसके लिए मोबाइल फोन जिम्मेदार है, क्योंकि मोबाइल पर उपलब्ध अश्लील वीडियो के कारण ही ज्यादातर बलात्कार होते हैं। न जाने कौन सी रिसर्च है जिसका जिक्र गुजरात के बीजेपी सरकार के गृह मंत्री कर रहे हैं, लेकिन उनका ज्ञान यहीं तक सीमित नहीं है। गृहमंत्री Harsh Sanghvi आगे कहते हैं कि जब कोई पिता अपनी बेटी के साथ रेप करता है तो ये कोई बड़ा सामाजिक मुद्दा नहीं है, क्योंकि इसके पीछे भी मोबाइल फोन है, जिस पर बाप पहले पॉर्न देखता है, पॉर्न फिल्म देखता है और फिर रेप को अंजाम देता है। रेप पर यह ज्ञान उस गृहमंत्री की तरफ से आया है दोस्तों, जिसके अंतर्गत पूरे गुजरात की पुलिस आती है। जब राज्य के गृहमंत्री ही मोबाइल को, मोबाइल के अंदर के पॉर्न को रेप की वजह मानते हैं, तो उनकी पुलिस को संदेश क्या जाएगा? मतलब कोई लड़की अगर गुजरात के थाने में गई रेप की शिकायत लेकर, तो पुलिस वाले रेप करने वाले से पूछेंगे, भाई तूने पॉर्न देखी है क्या? अच्छा ऐसा है तो रेप करने वालों का मेडिकल करवाने से आसान तो उसका मोबाइल चेक कर ले पुलिस। मतलब पिता पॉर्न देखकर बेटी का रेप करता है तो गलती पिता की नहीं है, मोबाइल में मौजूद पॉर्न की है। पॉर्न खत्म हो जाए तो देश में रेप खत्म हो जाए। अगर ऐसा है तो कर दे सरकार देश में पॉर्न बैन। दोस्तों, यही सोच है जो रेप जैसे जघन्य अपराध को लेकर भी हमारे समाज में संवेदनहीनता अब तक लाती है। अब तक लोग सेंसिटिव नहीं है इस मुद्दे को लेकर। एक लड़की का रेप ना इसीलिए नहीं होता है कि उसके कपड़ों में दोष है या रेप करने वाले ने पॉर्न देखी है। एक लड़की का रेप होता है क्योंकि एक आदमी रेप करता है। बात सिंपल। जब तक हम आदमी की जवाबदेही इस मामले में तय नहीं करेंगे, सीधे आदमी को जब तक हम उसकी कभी ना सुधारी जाने वाली भूल के लिए जिम्मेदार नहीं ठहराएंगे, जब तक हम आगे पीछे ऊपर नीचे के बहाने ढूंढते रहेंगे, तब तक चाहे छह महीने की बच्ची हो या अस्सी साल की बुजुर्ग, रेप नहीं रुकेंगे। क्या आपको भी ऐसा लगता है? आपको गुजरात के गृह मंत्री का यह बयान कितना बुरा लगा? कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जरूर। और दोस्तों, चैनल को ज्वाइन भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि ऐसे ही हमारी आजाद पत्रकारिता को बल मिलता है। शुक्रिया।